हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। RRB NTPC 2019 का CBT-1 का मैथ्स का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें 28 दिसंबर 2020 से 27 जनवरी 2021 तक जितने भी शिफ्ट में एग्जाम हुए सभी शिफ्ट के सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुके हैं। इन सब के वीडियोस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। आज के क्लास में 28 जनवरी 2021 का दूसरा शिफ्ट का सॉल्यूशन करेंगे। इसका पहला शिफ्ट का सॉल्यूशन पहले ही हो चुका है, इसका वीडियो भी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और इन सब का सॉल्यूशन पहले ही कंप्लीट हो चुका है, इनके वीडियोस देखने के लिए प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया गया है। तो शुरू करते हैं, उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। यदि x प्लस वाई पचहत्तर है और ये दोनों का अनुपात दे रखा है तो x अनुपात y का मान पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखिए x प्लस वाई कितना है, पचहत्तर है, और यहाँ पर देखेंगे हम लोग कि साइन में इस एंगल का वैल्यू एक बट्टा रूट दो होता है, तो ये हो जाता है कितना, पैंतालीस डिग्री, ठीक है। और साइन वाई यानी कि साइन में अब किस एंगल का वैल्यू एक बट्टा दो होता है, ये हो जाता है तीस डिग्री, यानी x का वैल्यू आ जाएगा पैंतालीस और y का हो जाएगा तीस, और ये जोड़ने के बाद कितना हो जाएगा, पैंतालीस प्लस तीस पचहत्तर, ठीक है। तो x अनुपात y क्या आएगा, पैंतालीस अनुपात तीस, तो इसको कटाएंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह दूना तीस, तीन अनुपात दो इस सवाल का सही आंसर, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। निशानेबाजी रेंज में तीन निशानेबाज अपने अपने लक्ष्य पर निशाना लगा रहे हैं। पहले, दूसरे और तीसरे निशानेबाज क्रमशः प्रत्येक चार सेकंड, पाँच सेकंड और छः सेकंड में एक बार अपने लक्ष्य पर निशाना लगाते हैं। यदि उन सभी ने दस ए एम पर एक साथ अपने लक्ष्यों का निशाना लगाया हो तो वे पुनः कब एक साथ अपने लक्ष्यों पर निशाना लगाएंगे, ठीक है। तो वो जो समय होगा वो क्या होगा, ये दस बजे पहला निशाना लगाया तो इसके कितने समय बाद दूसरा निशाना लगेगा, इन तीनों के एलसीएम के बाद, ठीक है। तो चार, पाँच और छः का एलसीएम कितना होगा, चार और छः का एलसीएम बारह होगा, बारह गुना पाँच करेंगे तो कितना आएगा, साठ, यानी दस बजे के साठ सेकंड बाद, क्योंकि ये सब जो समय है ये क्या है, सेकंड में है। साठ सेकंड मतलब एक मिनट, दस बजकर एक मिनट अगला समय होगा। तो ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं। यदि ये दे रखा है तो एक्स का मान पूछ रहा है, तो यहाँ देखिए अगर हम लोग इसका वर्गमूल लेंगे तो एक्स का वर्गमूल नहीं आएगा, तो इसको हम लोग रूट में लिख देते हैं, और एक सौ चौवालीस का वर्गमूल आ जाएगा बारह, और इधर है सत्ताईस और ये है बारह, बारह बारह कट ही जाएगा। अब यहाँ स्क्वायर करेंगे रूट हट जाएगा, तो x बराबर क्या हो जाएगा, सत्ताईस का स्क्वायर यानी कि सात सौ उनतीस होता है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। आठ सौ रुपया की राशि को तीन वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर निवेशित किया जाता है। तीन वर्ष के लिए ब्याज की दरें क्रमशः यहाँ पर दे रखा है, पहला वर्ष ये, दूसरा, तीसरा, ठीक है। तो तीन वर्ष के अंत में प्राप्त होने वाले ब्याज की कुल राशि ज्ञात कीजिए। देखिए तीनों वर्ष में कुल मिला के कितना परसेंट ब्याज मिलेगा, छः आठ चौदह, चौदह दस चौबीस परसेंट, और मूलधन दे रखा है आठ सौ, तो आठ सौ का चौबीस परसेंट ही इसका ब्याज होगा। परसेंटेज के लिए दो जीरो हटाइए, चौबीस अट्ठा एक सौ बानवे, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। इसमें सात का आंकिक मान, ठीक है, तो आंकिक मान पूछ रहा है तो सात ही इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या कर रहा है, if the mean of the following data is k Then find the value of k, ठीक है। इन सब का माध्य के है तो के का मान ज्ञात कीजिए। तो ये वैल्यू दे रखा है, ये फ्रीक्वेंसी दे रखा है, तो माध्य निकालने के लिए इन दोनों को गुना करके जोड़ना पड़ेगा, फिर फ्रीक्वेंसी को जोड़ के उसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो सबको गुना करिए, तीन गुना के ये हो जाएगा तीन के प्लस दो गुना चार के प्लस का तीन के गुना के ये हो जाएगा तीन के स्क्वायर प्लस चार चौके सोलह के और इधर हो जाएगा पच्चीस के। इसको डिवाइड करेंगे, टोटल फ्रीक्वेंसी कितना है सबको जोड़िए, तो पाँच चार नौ तीन बारह दो चौदह एक पंद्रह के ये माध्य आया। और माध्य सवाल में कितना दे रखा है के, के के बराबर कर। यहाँ से सबको जोड़िए, के स्क्वायर वाला पहले लिख लीजिए यानी कि थ्री के स्क्वायर प्लस तीन चार सात सात सोलह तेईस और पच्चीस अड़तालीस के, और नीचे हो गया आपका पंद्रह के बराबर का के। तो ये के से इन दोनों में से एक एक के काट दीजिए। अब यहाँ देखिए तीन के प्लस अड़तालीस बचा, तो ये पंद्रह के को इस तरफ ले जाएंगे तो पंद्रह के होगा, तीन के को भी उस तरफ भेजेंगे तो पंद्रह माइनस तीन कितना हो जाएगा बारह के बराबर अड़तालीस। तो बारह से कटा देंगे इसको चार बार में, तो वैल्यू कितना आएगा चार। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। यदि किसी समांतर चतुर्भुज का एक कोण उसी समांतर चतुर्भुज के सबसे छोटे कोण के दो गुने से अठारह कम है तो समांतर चतुर्भुज के सबसे बड़े कोण का माप ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए एक समांतर चतुर्भुज यहाँ पर बना और ये कोण ये कोण बराबर होगा और ये बड़ा वाला दोनों कोण बराबर होगा, ठीक है, आमने सामने। तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि एक कोण उसी समांतर चतुर्भुज के छोटे कोण के दो गुने से अठारह कम है, तो छोटा कोण मान लेते हैं थीटा है, तो बड़ा कोण कितना होगा इसका दो गुना यानी कि टू थीटा, उससे अठारह कम, अठारह माइनस करेंगे। और हम लोग जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज रहे या समचतुर्भुज रहे, इनके संगत कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री। तो इन दोनों को जोड़िए, थीटा प्लस टू थीटा तो जाएगा थ्री थीटा माइनस का अठारह बराबर एक सौ अस्सी करेंगे। यहाँ से थीटा का वैल्यू कितना आएगा एक सौ अस्सी में अठारह जुटेगा एक सौ अंठानवे, उसको ये तीन से डिवाइड करेंगे, छः का अठारह तीन छः का अठारह, ठीक है। थीटा का वैल्यू कितना आ गया छियासठ डिग्री। बड़ा कोण पूछ रहा है, ठीक है, तो बड़ा कोण का वैल्यू यहाँ पर रखेंगे थीटा का मान टू थीटा है तो छियासठ दूना एक सौ बत्तीस, उसमें अठारह माइनस करेंगे तो आएगा एक सौ चौदह। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। यदि ये दे रखा है तो इसका मान पूछ, देखिए यहाँ पर साइन प्लस कॉसेक है तो इसको लिखिए आप साइन थीटा प्लस कॉसेक को लिख सकते हैं वन बट्टा साइन थीटा बराबर है रूट पाँच। निकालना किसका है इसका, यानी कि इसको लिखिए sine cube theta plus cosec cube को लिखेंगे वन बट्टा साइन क्यूब थीटा, ठीक है। देखिए यहाँ पर लोग जानते हैं कि x प्लस एक बट्टा x का वैल्यू अगर मान लीजिए k है तो x क्यूब प्लस एक बट्टा x क्यूब का वैल्यू क्या होता है k का क्यूब माइनस थ्री के, ठीक है। तो यहाँ पर k का वैल्यू क्या है रूट फाइव, इसका क्यूब करेंगे तो यहाँ पर लिख देते हैं माइनस का थ्री रूट फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव रूट फाइव, उसमें थ्री रूट फाइव माइनस करेंगे तो टू रूट फाइव इसका आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं।
एक बेलन और एक शंकु की ऊंचाइयाँ और आधार की त्रिज्याएं दोनों बराबर है। शंकु के आयतन और बेलन के आयतन का अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पर ऊंचाई और आधार की त्रिज्या दोनों बराबर है। इस तरह से इसको समझ लीजिए, आप इसको आसानी से देखते ही आंसर लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए मान लीजिए कि एक बेलन है और इस तरह से यहाँ पर एक शंकु है इसी पर, क्योंकि इसका आधार का त्रिज्या और ऊंचाई बराबर है तो इसलिए ये जो है एक जैसा होगा। तो यहाँ पर रेडियस हो गया और ये ऊंचाई हो गया। अब देखिए यहाँ पर ये जो डायग्राम है इसमें ये शंकु के जो शंकु का जो है इसका आयतन अगर एक होगा तो ये जो छूटा हुआ भाग है दोनों साइड में, इन दोनों का योग होगा दो यूनिट। यानी कहने का मतलब है कि शंकु का आयतन एक यूनिट है और टोटल बेलन का आयतन कितना होगा, दो यूनिट इधर साइड वाला दोनों और बीच में दो एक तीन, यानी कि एक अनुपात तीन में इसका अनुपात रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर है। अगर इसको बनाना चाहें तो आप फॉर्मूला लगा दीजिए। बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच और शंकु का होता है one by three pi r square, ठीक है। तो यहाँ से पाई आर स्क्वायर एच कट जाएगा, थ्री ऊपर जाएगा, थ्री इस टू वन, ठीक है। तो पहले बेलन लिखे थे तो बेलन और शंकु का अनुपात यहाँ पर लिखना है, ठीक है। लेकिन सवाल में जो पूछ रहा है शंकु और बेलन का अनुपात का रेसिप्रोकल देंगे यहाँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक्स और वाई एक साथ मिलकर किसी कार्य को 20 दिन में पूरा कर सकते हैं। वाई अकेले उसी कार्य को 25 दिन में पूरा कर सकता है, तो एक्स अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकता है। ये एक्स और वाई 20 दिन में करते हैं और वाई अकेले इसको 25 दिन में, तो टोटल वर्क इन दोनों का एलसीएम 100 हो जाएगा, बीस पंचा सौ, पच्चीस चौके सौ, ठीक है। अब यहाँ देखिए एक्स प्लस वाई का पाँच है और केवल वाई का चार है, तो एक्स का कितना हो जाएगा, पाँच माइनस चार एक। अब एक यूनिट के हिसाब से सौ यूनिट काम करने में कितना टाइम लगेगा, डिवाइड करेंगे तो एक सौ दिन इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। पाँच घंटियाँ एक साथ बजना शुरू करती है और क्रमशः चार, छः, सात, आठ और बारह सेकंड के अंतराल पर बजती है। कितने सेकंड बाद वे फिर से एक साथ बजेगी, तो वो समय निकालने के लिए इन सब का एलसीएम निकालना होगा। तो निकाल लेते हैं। देखिए सात को छोड़िए, बाकी सबका एलसीएम कितना होगा, चौबीस होगा, और सात है आवाज संख्या तो सात से इसमें गुना कर देंगे, चौबीस सत्तर एक सौ अड़सठ, तो एक सौ अड़सठ सेकंड के बाद फिर से बजेगी। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका। आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सी संख्या सत्तर से तीस परसेंट कम है, यानी सत्तर से तीस परसेंट कम है तो इसका मतलब कितना है, सत्तर का सत्तर परसेंट होगा। तो अब सत्तर का सत्तर परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, उनचास, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यदि किसी घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल आठ सौ चौंसठ मीटर स्क्वायर है तो इसका आयतन ज्ञात कीजिए। देखिए आयतन निकालना है और हम लोग जानते हैं घन का आयतन क्या होता है, ए का क्यूब, यानी भुजा जो भी होगा उसका क्यूब में होगा। तो कहने का मतलब यह है कि आंसर जो भी होगा वो क्या होगा, एक घन संख्या होगा, यानी उसका घनमूल निकाला जा सकता है। तो लास्ट वाला तीनों ऑप्शन का घनमूल नहीं निकाल सकते हैं, एक ही ऑप्शन है सत्रह सौ अट्ठाईस। हम लोग जानते हैं कि ये क्या होता है, बारह का क्यूब होता है। इस तरह से आप लगा सकते हैं, नहीं तो आप फॉर्मूला लगा के यहाँ पर ए निकाल सकते हैं। घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर बराबर आठ सौ चौंसठ करेंगे छः से कटाएंगे इसको, एक का छः, चौके चौबीस, छः चौके चौबीस, यानी ए का वैल्यू आ गया बारह। आयतन निकालना है, बारह का क्यूब करेंगे, यही इसका। आगे बढ़ते, जब बंदूकों के मूल्य में पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है तो बंदूकों की बिक्री में पंद्रह परसेंट की कमी हो जाती है, सेल्स पर पड़ने वाला प्रभाव ज्ञात कीजिए। देखिए मूल्य में क्या हुआ, यहाँ पर लिखते हैं प्राइस में पच्चीस परसेंट वृद्धि हुआ, एक बट्टा चार होता पच्चीस परसेंट, यानी ये चार से पाँच हो गया। तो इसका जो बिक्री है यानी कि सेल्स, ये क्या हुआ है, पंद्रह परसेंट कम हो गया। इसका फ्रैक्शन होता है तीन बट्टा बीस, यानी ये बीस से तीन कम होकर कितना हो गया, सत्रह। अब रेशियो निकालना है, पाँच से कटा दीजिए इसको चार बार में, चार गुना चार सोलह, इधर सत्रह गुना एक सत्रह, यानी सोलह से सत्रह हो गया। तो यहाँ पर वृद्धि हुआ कितना का, एक का, किसके ऊपर, सोलह के ऊपर। तो एक बट्टा सोलह होता सवा छः परसेंट, तो ऑप्शन नंबर तीन में है सवा छः परसेंट, ये इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। पुरुषों की एक निश्चित संख्या का संख्या एक कार्य को सत्तर दिन में पूरा कर सकता है। यदि मौजूदा दल में दस और पुरुष शामिल हो जाते हैं तो कार्य दस दिन पहले पूरा हो जाता है। उस दल में मूलतः कितने पुरुष शामिल थे? मान लेते हैं कि मूलतः इसमें जो शुरू में है एक्स पुरुष थे, तो एक्स पुरुष कितने दिन में काम कर सकते हैं, सत्तर दिन में, तो एक्स गुना सत्तर टोटल वर्क हो जाएगा। अब यहाँ क्या कह रहे हैं कि जितने पुरुष थे उसमें दस और पुरुष को शामिल किया गया, यानी पहले एक्स माने हैं तो इसमें दस और जोड़ देंगे, एक्स प्लस दस हो जाएगा। अब ये जो आदमी है ये काम को दस दिन पहले निपटा देता है। पहले काम होता था सत्तर दिन में, अब दस दिन पहले, यानी कि कुल काम साठ दिन में ही हो जाता है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालेंगे वही, तो जीरो जीरो काट देते हैं, इधर सात एक्स हुआ, इधर गुना करेंगे तो छः एक्स, इस तरफ लाएंगे तो सात में से छः घटेगा, हो जाएगा एक्स बराबर इधर कितना, दस छः के साठ, तो एक्स का वैल्यू आ गया साठ। ऑप्शन नंबर एक इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक दुकानदार दो सौ पेन बेचकर चालीस पेन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ अर्जित करता है, प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप रेशियो ले लीजिए, चालीस से कटा देंगे एक बार में, चालीस से पाँच बार में, यानी कहने का मतलब है कि दुकानदार पाँच पेन बेचकर एक पेन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ अर्जित करता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए लाभ हो रहा है, इसका मतलब सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा, यानी कि फाइव एस पी, पाँच कलम का सेलिंग प्राइस माइनस करेंगे इसमें पाँच कलम का कॉस्ट प्राइस, तब जाके क्या निकलेगा, एक कलम का विक्रय मूल्य, यानी कि एक एस पी सेलिंग प्राइस। अब यहाँ पर सेलिंग प्राइस के पास इस सेलिंग प्राइस को ले आएंगे तो पाँच में से एक घट जाएगा, बच जाएगा चार सेलिंग प्राइस, और ये माइनस वाला पाँच कॉस्ट प्राइस को इस तरफ भेजेंगे तो प्लस में आ जाएगा पाँच कॉस्ट प्राइस। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस कितना हो गया चार, सेलिंग प्राइस कितना हो गया पाँच, यानी चार का सामान पाँच में बिक रहा है, तो चार का सामान पाँच में बिक रहा है तो एक का प्रॉफिट हो रहा है चार के ऊपर, तो एक बट्टा चार कितना हो जाएगा पच्चीस पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर। आगे बढ़ते हैं। ये संख्या में आठ और पाँच के आंकिक मानों का योग, ठीक है, आंकिक मान पूछ रहा है तो सेम ही हो जाएगा, आठ का आठ, पाँच का पाँच, तो आठ पाँच तेरह इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं।
इसका एलसीएम निकालना है तो एलसीएम निकालना फ्रैक्शन का, तो ऊपर वाला का एलसीएम निकाल लीजिए, कितना हो जाएगा, तीन चार छः का एलसीएम बारह होगा और पाँच इसमें अभाज्य संख्या है तो बारह पंचे साठ, ऊपर वाला का साठ एलसीएम आ गया। और नीचे वाला का क्या लेते हैं, एचसीएफ, तो इसमें हाईएस्ट कॉमन नंबर जो है वो क्या है, दो है, ठीक है, दो से सभी संख्याएं कट रही है तो दो नीचे आ जाएगा। अब इसको कटा के आंसर देंगे, दो से कटाएंगे तीस, तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, तीस, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, इसको छः से विभाजित करने पर प्राप्त शेषफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए सात पर पावर उनतीस है तो सात को आप लिख सकते हैं क्या, छः प्लस एक उस पर पावर और प्लस का चार पहले से है वो भी दे दीजिए। इसको डिवाइड करना है छः से और शेषफल निकालना, तो हम लोग पहले इसको देखेंगे, ठीक है। इसमें अगर छः से डिवाइड करेंगे तो छः तो कट ही जाएगा और बचेगा क्या, एक, और पावर उनतीस है तो एक पर पावर उनतीस एक ही आएगा, तो यही इसका शेषफल होता है। इधर का शेषफल एक हो गया और ये चार जब छः से चार को डिवाइड करेंगे तो चार शेषफल आएगा, ठीक है। जीरो बार में जाएगा फिर चार शेष बच जाएगा, तो इधर से चार हो गया, कुल मिला के चार एक पाँच शेषफल इसका आया, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं, एक रेडियो को पाँच सौ दस रुपया में बेचने पर एक आदमी को पंद्रह परसेंट की हानि होती है। पंद्रह परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे रेडियो को किस मूल्य पर बेचना चाहिए, ठीक है। देखिए पाँच सौ दस रुपया में बेच रहा है तो इसको पंद्रह परसेंट का हानि हो रहा है, इसका मतलब सामान पचासी परसेंट में ही बिक रहा है। अब इसको बेचना है कितना परसेंट में, पंद्रह परसेंट का लाभ लेना है तो एक सौ पंद्रह परसेंट में बेचेगा, तो यहाँ पर एक सौ पंद्रह परसेंट से गुना करेंगे तो सत्रह से पाँच बार में, सत्रह से तीस बार में, ठीक है। पाँच से कटा दीजिए इसको तेईस बार में, तेईस या उनहत्तर यानी उनहत्तर पर एक जीरो, छः सौ नब्बे रुपया इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, यदि ये दे रखा है तो इसका मान क्या होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, तीन सौ बाईस दे रखा है इस तरफ, इसमें या तो हम लोग प्लस दो करते हैं या नहीं तो माइनस का दो करते हैं और देखते हैं कि प्लस दो करने पर ये वर्ग संख्या बन रहा है या माइनस दो करने पर। तो इसमें अगर प्लस दो करेंगे हम लोग, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये तीन सौ चौबीस। तीन सौ चौबीस क्या है, एक वर्ग संख्या है, किसका वर्ग है ये, अठारह का। यानी कहने का मतलब है कि हम लोग यहाँ से डायरेक्ट कहाँ आएंगे, इसका पावर हाफ में, यानी कि एक्स पावर दो में प्लस का एक बट्टा एक्स पावर दो में बराबर कितना हो जाएगा, ये जो दो जोड़ने के बाद आया है इसका वर्गमूल यानी तीन सौ चौबीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा, अठारह। अब फिर से वही प्रक्रिया करेंगे, यहाँ पर देखेंगे प्लस दो करने के बाद बन रहा है या माइनस दो करने पर, तो यहाँ पर माइनस दो करेंगे तो ये सोलह बनेगा जो कि एक वर्ग संख्या होगा। तो यहाँ से जब माइनस किए हैं तो यहाँ से माइनस वाला आएगा, ठीक है। यहाँ प्लस किए हैं तो यहाँ बीच में प्लस आया है और यहाँ माइनस किए हैं तो यहाँ बीच में क्या आएगा, माइनस आएगा, यानी एक बट्टा एक्स माइनस एक बट्टा एक्स बराबर हो जाएगा कितना, सोलह का वर्गमूल चार। अब यहाँ से इसका वैल्यू निकालना है, हम लोग जानते हैं कि इसका वैल्यू दिया है, इसका निकालने के लिए क्यूब वाला निकालने के लिए क्या करते हैं, चार का क्यूब करेंगे और प्लस का थ्री के यानी कि तीन गुना चार करेंगे, तो चार चौके सोलह चौके चौंसठ प्लस इधर बारह, कुल मिला के कितना हो जाएगा छिहत्तर। तो छिहत्तर इस सवाल का आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें सात जोड़े जाने पर प्राप्त संख्या सोलह, अठारह, चौबीस और अट्ठाईस से विभाज्य हो, ठीक है। देखिए यहाँ पर इसको ऑप्शन से बनाएंगे। यहाँ पर एक संख्या क्या है, अठारह। अठारह मतलब दो गुना नौ। तो हम लोग देखेंगे ऑप्शन में सात जोड़ने के बाद कौन सी संख्या नौ का और दो का मल्टीपल बन रहा है। तो अगर इसमें सात जोड़ेंगे तो आठ सात पंद्रह, इकाई अंक क्या बन रहा है, पाँच। इकाई अंक पाँच वाला दो का मल्टीपल हो ही नहीं सकता, ठीक है। उसके लिए क्या चाहिए, सम संख्या, तो ये इसका आंसर नहीं हो सकता है। दूसरा है एक हज़ार एक, इसमें सात जोड़ेंगे तो कितना बनेगा, ये बन जाएगा एक हज़ार आठ। ये देखेंगे दो का भी मल्टीपल है और आठ एक नौ, नौ का भी मल्टीपल है, ठीक है। ये आंसर हो सकता है। इसमें अगर सात जोड़ें तो नौ सात सोलह, इधर कितना हो जाएगा दस हज़ार सोलह, ठीक है। तो ये हो गया दस हज़ार सोलह। अब देखेंगे क्या ये दस हज़ार सोलह, ये तो दो का मल्टीपल है, लेकिन ये नौ का मल्टीपल है क्या, एक सात एक आठ, नौ का मल्टीपल ये नहीं है, ठीक है। और ये लास्ट वाला देखेंगे, इसमें सात जोड़ने के बाद कितना बनेगा, एक हज़ार एक हज़ार तेरह, ठीक है। ये दो का मल्टीपल नहीं, तो ये आंसर नहीं हो सकता। तो हमारे पास एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर होगा। और दूसरा तरीका है कि एलसीएम निकाल के इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, पहले हम कई बार बता चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, इसको हल करना है तो यहाँ देखिए एक होगा, पाँच में से एक घटाएंगे चार, सात में से चार घटाएंगे तीन, तीन में से तीन घटाएंगे जीरो, सात में जीरो घटाएंगे सात। ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। किसी धनराशि पर पाँच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष का ब्याज पचास रुपया है। समान राशि पर समान दर से समान अवधि का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए, ठीक है। ठीक है, दो वर्ष में पचास रुपया ब्याज मिल रहा है साधारण ब्याज पर। प्रत्येक वर्ष कितना मिलेगा, दो से डिवाइड करेंगे यानी कि पच्चीस रुपया इसको प्रत्येक वर्ष ब्याज के रूप में मिल रहा है साधारण ब्याज पर। अगर चक्रवृद्धि ब्याज होता तो क्या होता, ये पहले वर्ष जो ये पच्चीस रुपया ब्याज कमाया है उस पर भी दूसरा वर्ष इसको ब्याज मिलता, कितना मिलता, पाँच परसेंट। तो हम लोग निकाल देते हैं पच्चीस का पाँच percent one point two five rupees, ठीक है। तो अब ये हो गया क्या, ये हो गया चक्रवृद्धि ब्याज। सबको जोड़ेंगे पच्चीस पच्चीस पचास एक इक्यावन दशमलव दो पाँच, तो सवा इक्यावन रुपया इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर दो। आगे बढ़ते हैं, इसका मान निम्न में से किसके बराबर होगा, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम लोग एंगल देखें तो दोनों का योग कितना हो रहा है, पचास तीस अस्सी दस नब्बे डिग्री। एंगल का योग नब्बे डिग्री है तो इसका मतलब इसका वैल्यू कितना होगा, एक, ठीक है। इस तरह से जब एंगल का योग नब्बे डिग्री है, दोनों एक दूसरे के क्या है, पूरक है। इसका मतलब है कि कॉस स्क्वायर इकतीस को आप लिख सकते हैं साइन स्क्वायर उनसठ, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta कितना होता है, एक होता है। इस तरह से आप एक इसका आंसर देंगे। आगे बढ़ते हैं, एक वर्ग की लंबाई और चौड़ाई में क्रमशः तीस परसेंट और बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है। परिणाम स्वरूप निम्नलिखित आयत का क्षेत्रफल वर्ग के क्षेत्रफल से कितना अधिक होगा, तो इसका सक्सेसिव से निकाल लीजिए, वही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो निकालने के लिए क्या करते हैं, दोनों को एक बार जोड़ दीजिए, तीस बीस पचास हो जाएगा, प्लस कर दीजिए, दोनों को गुना करके सौ से डिवाइड करिए, तो तीन दूना छः, इधर हो गया गुना करके छः सौ, इसको सौ से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, छः परसेंट, यानी कि छप्पन परसेंट इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका संपूरक कोण निकालना, ठीक है, सप्लीमेंट्री एंगल। तो हम लोग जानते हैं कि संपूरक कोण का योग कितना होता है, 180 डिग्री। तो एक कोण दिया है 70, तो दूसरा कितना होगा, 180 में 70 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 110 डिग्री, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं। यदि कोई व्यक्ति सात मिनट में 700 मीटर लंबी एक गली पार करता है तो उसकी चाल ज्ञात कीजिए किलोमीटर प्रति घंटा में। तो दूरी है कितना, 700 मीटर और समय है सात मिनट। इसको सेकंड में दीजिए क्योंकि दूरी मीटर में है। तो सात को साठ से गुना करेंगे तो सात छः का बयालीस, यानी चार सौ बीस सेकंड होगा। ये आ गया मीटर प्रति सेकंड में। अब किलोमीटर प्रति घंटा में लाने के लिए इसको अठारह बट्टा पाँच से गुना करेंगे। तो आप जीरो जीरो काट दीजिए, पाँच से कटा दीजिए चौदह, चौदह से कटा दीजिए इसको तीन बार में, तीन से इसको छः बार में, तो छः किलोमीटर प्रति घंटा इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। पहली छः अभाज्य संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। तो लिख लेते हैं, पहली सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है, उसके बाद तीन, तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद सात, सात के बाद कितना होता है ग्यारह। सबको जोड़िए, तीन दो पाँच, पाँच दस सात सत्रह, सत्रह ग्यारह अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होना चाहिए, ना कि ए, ठीक है, ये गलत लिया है। आगे बढ़ते हैं। अरे जीरो दशमलव जीरो छः पच्चीस के कितने परसेंट के बराबर है, निकाल लेते हैं, पॉइंट जीरो सिक्स, नीचे पच्चीस देंगे, इसको सौ परसेंट से गुना करेंगे। तो आप इसको कटा दीजिए चार बार में, चार छः के चौबीस, यानी पॉइंट टू फोर परसेंट इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। इसमें कह रहा दिए गए चार्ट में 2001 से चार के बीच विभिन्न निर्माताओं द्वारा कारों का उत्पादन प्रदर्शित किया गया है, सभी का मान हज़ार में है, थाउजेंड में है। कह रहा है 2001 से चार तक कारों का कुल उत्पादन कितना था, तो एक से चार तक सबको जोड़ना पड़ेगा, जोड़ लेते हैं, साढ़े चार, तीन साढ़े सात, साढ़े सात दो, साढ़े नौ और डेढ़, ये हो गया ग्यारह, ठीक है। इसी तरह से सबको जोड़ लेते हैं। 2002 का कितना आएगा, ये आ जाएगा आपको साढ़े पंद्रह, दो हज़ार तीन का कितना आएगा, ये आएगा साढ़े बारह, और 2004 का आ जाएगा आपको साढ़े चौदह। सबको जोड़िए, पंद्रह ग्यारह छब्बीस, छब्बीस दो अट्ठाईस, अट्ठाईस दस अड़तीस, चार बयालीस दस बावन, इधर हो गया तिरपन, साढ़े तिरपन, यानी तिरपन दशमलव पाँच। और ये देखिए एक मान कितना है, हज़ार में है, तो इसको आप हज़ार से गुना करके आंसर लगाएंगे तो कितना आएगा तिरपन हज़ार पाँच सौ, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं। अरे कारों का अधिकतम उत्पादन किस वर्ष में प्राप्त हुआ, ठीक है, अभी जोड़े थे, सबसे अधिक किसका आया था, साढ़े पंद्रह, दो हज़ार दो का, तो ये आ जाएगा साढ़े पंद्रह, दो हज़ार दो इसका सही आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। इसमें कह रहा है पुस्तक के पृष्ठों की संख्या कितनी है और उनमें से लगभग कितने प्रतिशत पृष्ठ त्रुटिपूर्ण है। देखिए पृष्ठों की संख्या है और ये कुल संख्या पहले निकाल लेते हैं, यहाँ पर सबको जोड़ेंगे कितना होगा, चार पाँच नौ, नौ छः पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, बाईस से अट्ठाईस दो तीस, बचा तीन, तीन तीन छः, छः नौ पंद्रह, पंद्रह तीस, यानी कि तीन सौ। तो तीन सौ वाला हमारे पास दो ऑप्शन है, दोनों लास्ट वाला आंसर नहीं हो सकता है। इसके बाद इस पर परसेंट निकालना है किसका, पृष्ठ त्रुटिपूर्ण, यानी कि जिसमें गलती है उसका। तो देखेंगे हम लोग यहाँ पर देखिए पंचानवे पेज में एक गलती है, छत्तीस पेज में दो गलती है, इस तरह से सब में गलतियाँ हैं। लेकिन उसमें त्रुटिपूर्ण पेज पूछ रहा है, तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि इन सब पेज में गलतियाँ हैं। एक सौ चौवन पेज में जीरो गलती है तो इसको छोड़ देंगे, ये गलती वाला पेज है, सबको जोड़िए। पाँच छः ग्यारह, सात अठारह, छः चौबीस, दो छब्बीस, बचा दो, दो नौ ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, एक सौ छियालीस। एक सौ छियालीस का तीन सौ के ऊपर परसेंटेज निकालेंगे, तो निकाल देते हैं सौ परसेंट से गुना करके। जीरो जीरो कट ही जाएगा, तीन से कटाएंगे, तीन चौके बारह, छब्बीस हुआ, तीन नंबर सत्ताईस के लगभग जाएगा, तो उनचास परसेंट के करीब इसका जो है वो आंसर होगा। यहाँ पर है ऑप्शन नंबर एक में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या कर रहा है, मान लीजिए कि टीवी के दर्शकों की कुल संख्या दस हज़ार है, स्पोर्ट्स चैनल के दर्शकों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि करने पर उनकी दर्शक संख्या मनोरंजन चैनल देखने वाले दर्शक की संख्या के बराबर हो जाए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर परसेंटेज ही निकालना, तो हम लोग कुल दर्शक का ध्यान नहीं रखेंगे। यहाँ देखेंगे स्पोर्ट्स चैनल पर कितना है, पच्चीस परसेंट, और यहाँ पर देखिए मनोरंजन चैनल पर कितना है, यहाँ पर छियालीस परसेंट, ठीक है। तो स्पोर्ट्स को मनोरंजन के बराबर पहुँचना है तो कितना इसको वृद्धि करना चाहिए, इक्कीस परसेंट का, ठीक है। इक्कीस परसेंट का वृद्धि करेगा किसके ऊपर, पच्चीस के ऊपर, पच्चीस परसेंट के ऊपर, ठीक है। और परसेंटेज निकालना है तो उसको आप सौ परसेंट से गुना कर दीजिए, तो ये कट जाएगा चार बार में, इक्कीस परसेंट गुना चार ये कितना आ जाएगा, चौरासी परसेंट। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये लास्ट सवाल था। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।